जबादी योगी ने अपना ग्यान पसारत किया वो 112 तरीके उनके जो साथ शिश्य थे सबतरिशी उन्होंने इस ग्यान को 16 तरीकों से 7 हिस्सों में बाटा तो उनमें से हर एक ने परम ग्यान को प्राप्त करने के 16 तरीके सीखे योगी कथाओं में कहा गया है कि उन्हें इसे सीखने में 84 साल लगे इन 84 सालों में आदी योगी उनके लिए सिर्फ एक शिक्षक ही नहीं रहे धीरे धीरे वो उनके लिए सब कुछ बन गए जब सब्त रिश्यों ने इन 16 तरीकों को आत्मसाद कर लिया तबादी योगी ने उनसे कहा अब जाने का समय आ गया है तुम लोगों को जाकर बाकी दुनिया के साथ इसे माटना है जब वो जाने ही वाले थे उन्होंने कहा लेकिन गुरु दक्षिना का क्या हुआ ऐसा नहीं है कि गुरु को दक्षिना की जरूरत है बात बस इतनी है कि गुरु चाहते हैं कि वो एक समर्पन की भावना के साथ जाए कुछ बहुत कीमती भेट करके जाए क्योंकि समर्पन की अवस्था में ही एक इनसान अपने चरम पर होता है तो आदी योगी शिव ने गुरु दक्षिना मांगी ये सातों भौचक के रह गए उन्हें क्या अर्पित करें उनके पास ऐसा क्या है जिसे वो आदी योगी को भेट कर सके अगस्ति मुनी ने कहा मेरे पास सोला रत्न है सबसे कीमती रत्न ये सोला रत्न जो मैंने आप से प्राक्त किये हैं मैं आपको अर्पित करता हूँ उन्होंने 84 साल की कठोर साधना के बाद इसे हासिल किया था और अभी की पल में जब उन्होंने गुरु दक्षिना मांगी उन्होंने उसे उनके चड़नों में अर्पित कर दिया और रिक्थ होकर खड़े रहे बिलकुल शून्य आदी योगी ने कहा जाने का समय हो गया है वो खाली हात वहां से चल पड़े और ये उनकी शिक्षा का सबसे मुख्य पहलू था चूंकि वो रिक्थ होकर निकले वो उनके जैसे बन गए शिव का अर्थ है वो जो नहीं है वो भी वो बन गए जो नहीं है चूंकि वो ऐसे बन गए इसलिए उन सातों में से हर एक के माध्यम से सभी 112 तरीकों को अभिव्यक्ति मिली वो चीजें जो वो कभी भी नहीं समझ सकते थे वो चीजें जिसके लिए उनमें कोई ख्शमता नहीं थी वो चीजें जिसके लिए उनके पास जरूरी बुद्धी नहीं थी वो सब उनका एक हिस्सा बन गए क्योंकि उन्होंने उसे अर्पित कर दिया जिसे उन्होंने हासल किया था जो उनके जीवन का सबसे कीमती पहलू था उन्होंने उसे आदी योगी को वापस कर दिया और खाली हाथ निकल पड़े